नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। आज रात से पूरे 21 वर्षों तक इस राशि पर धन लुटाएंगी मां लक्ष्मी, कहीं वो राशि आपकी तो नहीं। दोस्तों, यदि किसी व्यक्ति को अपने जीवन में धन प्राप्त करना हो तो इसके लिए माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करना बहुत ज़रूरी है। और यदि धन की देवी माता लक्ष्मी जी किसी व्यक्ति से प्रसन्न हो जाएं तो फिर उस व्यक्ति के जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं हो सकती। जी हाँ दोस्तों, इसके साथ ही साथ उस व्यक्ति को अपने जीवन में हर सुख सुविधा, धन संपदा की प्राप्ति जरूर होती है। उसके परिवार में सुख और समृद्धि हमेशा बनी रहती है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसी कुछ राशियों के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं जिनके ऊपर अब धन की देवी माता लक्ष्मी जी काफ़ी समय के बाद अब अपनी विशेष कृपा दृष्टि बरसाने वाली हैं। और इसी वजह से अब इन राशि वालों की किस्मत एकदम से आज रात से पूरे 21 वर्षों तक के लिए चमकने वाली है। जी हाँ दोस्तों, अब बिना देर किए आपको हम बता दें कि आखिर ये भाग्यशाली राशियां कौन सी है जिनकी हम यहाँ पर बात कर रहे हैं और जिनका भाग्य आज रात से पूरे 21 वर्षों तक के लिए चमकने वाला है, जिनके ऊपर माता लक्ष्मी जी की अपार कृपा दृष्टि बन रही है। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहली जो राशि आती है दोस्तों बता दें वो है यहाँ पर मेष राशि। मेष राशि की आपको बताना चाहेंगे कि अब धन की देवी माता लक्ष्मी जी की कृपा से मेष राशि के जातकों की किस्मत अब खुलने वाली है, जिससे अब आपको अपने जीवन में कई सारे सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेंगे। जो भी आपके अटके हुए अटके हुए काम है अब वो पूरे हो जाएंगे। आज रात से पूरे 21 वर्षों तक के लिए अब आपको धन की प्राप्ति होगी। नौकरी व्यापार में आपको उपलब्धि प्राप्त होगी, साथ ही साथ कामयाबी हासिल करेंगे। जो कार्य काफ़ी समय से अटके हुए थे अब वो पूरे होंगे। माता लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि होने से आज रात से अगले 21 वर्षों तक के लिए आपको धन की कमी नहीं होगी। माता लक्ष्मी की अपार कृपा बनी रहेगी। बिजनेस व्यापार में तेजी आएगी। अनेक जगहों से आपको धन का लाभ होगा। जो कार्यों में रुकावट चल रही थी, जो परेशानियां चल रही थी, अब वो आपकी दूर होने वाली है। अनेक जगहों से आपको धन संपत्ति का लाभ होगा। और साथ ही साथ बता दें कि आप कई उपलब्धियों को प्राप्त करेंगे। अब अगली जो राशि आती है दोस्तों बता दें वो है यहाँ पर मिथुन राशि। मिथुन राशि के आपको बता दें कि आज रात से 21 वर्षों तक के लिए आपके ऊपर माता लक्ष्मी जी धन लौटाएंगे। यहाँ तक कि आपके सारे बिगड़े काम भी बनते चले जाएंगे। अनेक जगहों से आपको धन का लाभ होगा। साथ ही कुछ विशेषताएं जो आपके अंदर खूबियां रहेंगी, हर नज़रिए से आप सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ेंगे। अविवाहित जातकों के लिए विवाह के रिश्ते तय होंगे, शुभ मंगल कार्यक्रम होंगे, शादी विवाह का फंक्शन हो सकता है, धार्मिक कार्यक्रम कर सकते हैं। माता लक्ष्मी कृपा से इसमें जो भी यात्राएं करेंगे काफ़ी लाभकारी रहने वाली है। धन संपत्ति अर्जित करते नजर आएंगे। अनेक जगहों से आपको धन का लाभ होगा। जो कार्यों में रुकावट चल रही थी अब माता लक्ष्मी कृपा से वो दूर होने वाली है। बता दें कि इसमें आप अनेक प्रॉपर्टियां और अनेक प्रकार के वाहन का सुख प्राप्त करेंगे।
आपके मन में जो आइडिया है उसे उतार कर आप भविष्य में इसका फ़ायदा ले सकते हैं। बता दें कि धन की देवी माता लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि से आप कई योजनाओं का लाभ लेंगे, साथ ही बैंक बैलेंस बढ़ेगा। बैंकिंग के क्षेत्र से आपके लोन वगैरह मंजूर हो सकते हैं। इस क्षेत्र से माता लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि बरसेगी, जिसके कारण आपको अपार धन का लाभ होगा। अब अगली जो राशि आती है दोस्तों बता दें, वो है यहाँ पर सिंह राशि। सिंह राशि के आपको बताना चाहेंगे कि आज रात से पूरे 21 वर्षों तक के लिए माता लक्ष्मी जी आप पर मेहरबान हो रही हैं और कुछ विशेष लाभ देखने को मिलेगा। करियर में लाभ होगा, उच्च पद की प्राप्ति होगी, बड़े अधिकारियों से संबंध आपके काफ़ी मधुर रहेंगे। अगर आप मीठी वाणी बोलेंगे तो सारे काम बनते चले जाएँगे फटाफट। और साथ ही दोस्तों एग्रेसिव नहीं होना है, क्रोध नहीं करना है और किसी को भी गलत सलाह नहीं देना है। साथ ही साथ इसमें आप सावधानी पूर्वक चलें, किसी भी कागजात पर दस्तखत ना करें। माता लक्ष्मी का अपार कृपा दृष्टि होने से आपको संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं। निसंतानों के लिए भी ये अच्छा अवसर प्राप्त हो रहा है। साथ ही वैवाहिक जीवन आपके लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है। विवाह में अगर देरी हो रही है जिन जातकों के, उनके लिए अच्छे प्रस्ताव आएँगे शादी विवाह के। अब जो अगली जो राशि आती है दोस्तों बता दें, वो है यहाँ पर कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों आज रात से पूरे 21 वर्षों तक के लिए अब आपकी खुशियाँ बहुत तेज़ी से ऊंचाइयों पर रहेंगी। भाग्य साथ देगा, साथ ही किस्मत भी साथ देगा। यानी कि इसमें जो भी काम आपके अटके हुए हैं वो काम ज़रूर पूरे होंगे। कई योजनाओं का लाभ मिलेगा। बता दें कि इसमें विदेश की यात्राएँ करेंगे। हालाँकि यात्रा करते समय कीमती चीज़ की देख रेख ज़रूर करें, वरना आपका चोरी होने का भी खोने का डर बना रहेगा। लेकिन यात्राएँ काफ़ी सुखदपूर्ण रहने वाली है। बता दें कि अनेक जगहों से आपको विशेष धन का लाभ होगा। हर क्षेत्र में आपको कामयाबी प्राप्त होगी। जो कार्य काफ़ी समय से अटके हुए थे, वो कार्य आसानी से पूरे हो जाएँगे। इसमें आपके कार्यों में रुकावट नहीं आएँगी, विशेषकर धन संपत्ति का लाभ मिलेगा। आपके द्वारा लिया गया निर्णय काफ़ी सराहनीय साबित होगा। हर कार्य क्षेत्र में आपको विशेषकर लाभ ही लाभ मिलेगा। अब अगले जो राशि आती है दोस्तों बता दें, वो है यहाँ पर वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि की आपको बता दें कि आज रात से पूरे 21 वर्षों तक माता लक्ष्मी जी आप पर मेहरबान हो रही हैं और आपको अब धन की कमी नहीं देखने को मिलेगी। हर कार्यों में रुकावट जो चल रही थी अब वो दूर होने वाली है। खासकर विशेषकर धन संपत्ति का लाभ मिलेगा, हर योजनाओं का लाभ मिलेगा। कई योजनाएँ तो आपके लिए काफ़ी बेहतर होने वाली हैं। बता दें कि इसमें प्रॉपर्टी वगैरह खरीद सकते हैं, ज़मीन पर वगैरह खरीद सकते हैं और नए घर का, नए भवन का निर्माण कर सकते हैं, गाड़ी वाहन का सुख प्राप्त करेंगे। बता दें कि इसमें आपके द्वारा लिए गए निर्णय काफ़ी सराहनीय साबित होंगे। हर क्षेत्र में आपको कामयाबी प्राप्त होगी। जो भी कार्य आपके अटके हुए थे वो कार्य आसानी से पूरे हो जाएँगे। खासकर कहा जाए तो इसमें आप अपने घर परिवार में काफ़ी ज़्यादा समय बिताएँगे और कोई शुभ मंगल धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन हो सकता है। अब अगली जो राशि आती है दोस्तों बता दें, वो है यहाँ पर कुंभ राशि। कुंभ राशि के आपको बता दें कि आज रात से पूरे 21 वर्षों तक के लिए आपकी किस्मत चमकने वाली है।
भाग्य आपका साथ देगा, साथ ही अधूरे कार्य भी पूरे हो जाएंगे। जो भी निर्णय लेंगे, जो भी फैसला करेंगे, उसमें आपको सफलता जरूर मिलेगी। यानी कि इसमें माता लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि बनी रहेगी और आप नए बिजनेस व्यापार की शुरुआत कर सकते हैं, कोई फाइनेंशियल प्लानिंग कर सकते हैं। रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, ऋण कर्जों से मुक्ति मिलेगी। आज रात से पूरे 21 वर्षों तक के लिए माता लक्ष्मी जी आपके ऊपर धन का, कुबेर का खजाना लौटाने वाली हैं। बता दें कि आप कामयाबी के शिखर पर रहेंगे, समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, प्रतिष्ठा बढ़ेगी और लोकप्रियता बढ़ेगी। साथ ही आप राजनीतिक क्षेत्रों में भी जुड़ाव लगाव बना के रखेंगे तो विशेष धन का लाभ होता नजर आएगा। जो भी कार्य करेंगे सोच समझ कर करेंगे, उपलब्धियां जरूर मिलती नजर आएगी और आपके द्वारा लिया गया निर्णय काफ़ी सराहनीय साबित होगा। हर कार्य क्षेत्र में आपको लाभ देखने को मिलेगा। जो भी कार्य रुके हुए थे, अटके हुए थे, वो कार्य आसानी से पूरे हो जाएंगे। धन संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी, नई योजनाओं का लाभ मिलेगा। हर कार्यों में आपको उपलब्धियां प्राप्त होंगी। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, प्रतिष्ठा और लोकप्रियता बढ़ेगी। नौकरी में उच्चाधिकारियों का साथ मिलेगा, प्रेम संबंध में मधुरता आएगी, आर्थिक खर्चों में थोड़ी कमी आएगी और कोर्ट कचहरी केसों में आपको विजय प्राप्त हो, होती नजर आएगी और आप कुछ विशेष लाभ देखने को मिलेंगे। आपके मन में जो इच्छाएं हैं या जो मनोकामना है वो जरूर माता लक्ष्मी जी पूरी करने वाली हैं। यानी आज रात से माता लक्ष्मी जी इन राशि वालों का किस्मत यानी भाग्य चमकाने वाली हैं। इन राशि वालों की किस्मत में अपार धन संपदा माता लक्ष्मी जी देने वाली हैं, जिसके कारण इन राशि वालों को अब धन की कभी कोई कमी नहीं रहेगी और अपार धन संपत्ति के साथ साथ लाभ होता नजर आएगा। तो दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि कमेंट में ज़रूर लिखेगा अपना सुझाव और जय माता दी लिखेगा। साथ ही वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माता लक्ष्मी।